Hello my dear friends, I hope you all are doing well. चलिए आज हम लोग पढ़ाई के लिए जल्दी से रेडी हो जाते हैं। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ वो लाइनें जो हम लोग रोज़ बोलते हैं और ये BEGINNERS के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि मैंने वो वर्ड्स लिए हैं जिसमें सिर्फ दो english के वर्ड्स हैं। ओके, तो ये सीखने में उन लोगों को बहुत आसानी होगी और अगर आप ये फर्स्ट स्टेप से शुरू करते हैं तो जब हम स्टेप ट्वेंटी पहुंचेंगे तो आप अपना लेवल खुद ही देख पाएंगे कि कहाँ पहुंच गया है। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टेप वन से। तो जो फर्स्ट वर्ड मैंने लिया वो है जाने दो। जाने दो को english में बोलेंगे let go. Okay, let's go नहीं, let go, L E T let, G O go. इसका मतलब जाने दो। कोई दरवाजे पे खड़ा है और आपको उधर जाना है, ठीक है, उसके पार जाना है, तो आप क्या बोलेंगे? Let go. ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ऐसा करो। अगर आप किसी को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि इसको ऐसे करना है या फिर ये करना है तो आप बोलेंगे डू सो। ठीक है, ऐसा करो मतलब इसको english में बोलेंगे डू सो। वो करो, किसी को आप ऑर्डर दे रहे हैं कि वो करो आप, ठीक है, कोई काम है जो कि करना है उसको, तो आप बोलेंगे डू दैट। ऑलराइट, इसे धो दो। इसे धो दो, कोई कपड़ा है जिसको आप चाहते हैं कि सामने वाला धोए तो आप बोलेंगे वॉश इट। वॉश का मतलब धोना, और जो चीज़ आप दिखा रहे हैं वो आप दिखा रहे हैं इट से, ठीक है। तो इसका ये है जो दो वर्ड्स जिससे आप ये कन्वे करेंगे कि उसको धोना है, वॉश इट। एक लो, आप स्वीट्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि सभी बच्चे लोग एक एक ले, तो आप बोलोगे टेक वन। ठीक है, आपको ज़्यादा नहीं लेना है, take one. Okay, this is step one. अब इसको सिर्फ ये सीखने से नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे कुछ वर्ड्स थोड़े से एडवांस लेवल में जाने के बाद कुछ वर्ड्स हम लोग आगे पीछे भी, अ, यू नो ऐड करेंगे, जिससे कि ये सेंटेंस थोड़ा सा लंबा हो जाए और हम लोग और english सीख पाएँ। ओके, तो पहले आप स्टेप वन में बस इतना सीखिए और मैं आपको ले चलती हूँ स्टेप टू पे। कोई भी डिफ़िकल्टी हो आप लोग मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। नेक्स्ट इज़ ज़्यादा नहीं। ज़्यादा नहीं को बोलेंगे हम लोग not much. Okay, not much, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा, बस थोड़ा होगा जस्ट अ बिट और जस्ट अ लिटिल। ओके, दोनों ही अप्रोप्रिएट है। जस्ट अ बिट Next, just a little, बस थोड़ा। अगर आप किसी दावत में गए हैं और आपको कुछ ज़्यादा आपको दे रहे हैं, ठीक है, तो आप बोलेंगे give me only a little, give me just a little, give me just a bit. Okay, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा आप मांग रहे हो, इतना ही। नॉट दिस मच, इतना नहीं, सॉरी, इतना नहीं, इतना नहीं। नॉट दिस मच, इतना नहीं चाहिए मुझे, मुझे जस्ट लिटिल बिट चाहिए, तो आप बोलेंगे not this much, just a little bit. Okay, इतना नहीं, बस थोड़ा सा, nothing, not this much, just a bit. ऐसे आप ऐड करके भी सेंटेंसेस बना सकते हैं। आगे जाओ, गो अहेड। धैर्य रखो, बी पेशेंट और have patience. Okay, be patient, last में टी है, आप अच्छे से देखिए इसको, और नेक्स्ट पेशेंस में है C E. Alright, so be patient बोल सकते हैं आप, या फिर have patience. Okay, have patience, I will give you, be patient, I will give you. Okay, चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं स्टेप थ्री में। कौन आया? ये बहुत ही रेलेवेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार हम लोग पूछते हैं। हु केम, ओके, कौन आया? बेल तो बजी, कोई आया अंदर, कौन था वो? हु केम। आप अपने फैमिली मेंबर से भी ये स्टार्ट कर सकते हैं बोलना। नेक्स्ट, हु वेंट। आपको दरवाज़ा बंद होने का आवाज़ आया, आप पूछना चाहते हैं कि कौन गया, ठीक है, तो आप बोलेंगे हु वेंट। वेंट का मतलब जाना, केम का मतलब आ जाना, पास्ट टेंस है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट इज मैं सहमत नहीं हूँ। आपका फ्रेंड कोई सजेशन दे रहा है लेकिन आप उससे अग्री नहीं करते, तो आप बोलेंगे आई डिसअग्री। ठीक है, थोड़ा सा टोन भी चेंज करना है। आई अग्री में देखिए थोड़ा सा सॉफ्टनेस है, आई डिसअग्री इसमें थोड़ा सा रूडनेस है। ओके, हाँ मैंने किया, यस आई डिड। कोई काम है जो आपने कंप्लीट किया है तो आप बोलेंगे यस आई डिड। नहीं मैंने नहीं किया। कोई काम बिगड़ा हुआ है और आपकी मम्मी बोलती है कि ये आपने किया है, काम बिगाड़ा है, तो आप उसको डिनाई करेंगे कैसे? नो आई डिडंट डू। आप यहाँ पे डिड नॉट नहीं बोलेंगे, डिडंट, ठीक है। नो आई डिडंट डू, यहाँ पे शॉर्ट किया हुआ है, एफोस्ट्रॉफी लगा के शॉर्ट किया हुआ है, ये हम लोग डिटेल्स में बाद में करेंगे, अभी आप इतना जानिए, नो आई डिडंट डू ऐसे प्रोनाउंस करना है आपको। Let's move to step four.
इसे संभालो। ओके, आपका भाई है जो कि बहुत ही बदमाशी करता है, तो आप क्या बोलेंगे? हैंडल दिस। यहाँ ध्यान दो, फोकस हियर। ध्यान केंद्रित करना, फोकस हियर। बहस मत करो, डोंट आर्ग्यू। ओके, ये बहुत ही प्रचलित है क्योंकि घर के बाहर, घर के अंदर हमेशा कुछ न कुछ चलते रहता है, है ना। तो वहाँ पे आप बोल सकते हैं don't argue, I need peace, don't argue. अंदर रहना, अंदर रहना, अभी तो ये बहुत ही प्रेवलेंट है, कोरोना का जो पीरियड है इसमें अंदर रहना है, स्टे इनसाइड। ओके, अगर यहाँ पे घर होता तो आप बोलते हैं स्टे होम। ठीक है, राम को बता दो, इन्फॉर्म राम। देखिए वन टू थ्री फोर, चार ठो हिंदी के वर्ड्स को हम लोगों ने दो में कंसाइज किया। इन्फॉर्म राम, इसका मतलब ये नहीं है कि english अच्छा है और हिंदी बुरा है, राइट। सभी भाषा को हम लोगों को तवज्जो देना है क्योंकि हर भाषा का कुछ न कुछ प्रोडक्टिविटी होता ही है, राइट। हम english को भी डिनाई नहीं कर सकते जस्ट बिकॉज ये ब्रिटिशर्स से रिलेटेड है, क्योंकि आज के डेट में बिना english के कुछ नहीं होता। आप इंटरव्यू में जाइए, आप मार्केट में जाइए, आप घर में ही रहिए, मोबाइल फ़ोन चलाइए, जो वर्ड्स हिंदी में बहुत डिफ़िकल्ट होता है वो english के माध्यम से आप सीखते हैं। तो इसको english को उतना ही तवज्जो दीजिए जितना आपको ज़रूरत हो, ठीक है। लेकिन आप अपने मदर टंग को भी डिनाई मत कीजिए, ऑलराइट। कोई है कि सवेरे से शाम तक घर वालों से लेके बाहर वालों के साथ भी अंग्रेज़ी में ही बोलना चाहता है, वो भी गलत है। अपना जो एक भावनात्मक लिंक है, इमोशनल टच है अपने लैंग्वेज के साथ, वो भी रहना है और english भी हमको सीखना है, राइट। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। स्टेप फाइव, थोड़ा सा यहाँ पे डिफ़िकल्ट मैंने किया है क्योंकि अब थोड़ा सा स्टेप बढ़ाना है हम लोगों को, राइट, लेवल बढ़ाना है english का। मैं एहसानमंद हूँ, आई एम ग्रेटफुल। मैं एहसानमंद हूँ, एहसानमंद कोई है जिसने कि, जो कि कृतज्ञ है, तो आप बोलोगे I am graceful. Okay, I am grateful. कोशिश करते रहो, कोशिश करते रहो, बिकॉज यही है सक्सेस का की, राइट। तो आप बोलोगे keep trying, okay, keep trying. मैंने फिर कोशिश की, आई ट्राइड अगेन। मुझे धक्का मत दो, डोंट पुश मी।
इसे दोबारा फिर करो, इसे दोबारा करो या फिर इसे फिर करो, आप बोलोगे डू इट अगेन और redo it. Alright, I hope it's clear. Let's move to step 6. रास्ते से हट जाओ। Get off the way. Get off the way. यह तुम्हारी पसंद है। It's your choice. Okay, तुम्हें किसने बुलाया? Who called you? Next is उसे किसने बुलाया? Who called him? मासूम मत बनो। Don't be innocent. Friends, यहाँ पे आपको इंटोनेशन का बहुत ध्यान देना है। जैसे आप गुस्सा करते हैं तो आपका टोन चेंज हो जाता है, आप रिक्वेस्ट करते हैं तो आपका टोन लो काम हो जाता है, है ना। तो जब आप ये वर्ड्स को बोलेंगे तो जैसा इसका भाव है, ऑलराइट, जो भी मैसेज कन्वे होता है उसी के अकॉर्डिंगली आपको टोन चेंज करना है। अदरवाइज लैंग्वेज का जो चार्म है वो हट जाएगा। ठीक है, जैसे ये अगर मैं फर्स्ट वर्ड ले लूँ, रास्ते से हट जाओ, इसमें थोड़ा सा गुस्सा भी दिखाना है, रास्ते से हट जाओ। Okay, get off the way. It's your choice. Who called you? Who called him? Don't be innocent. ठीक है, ऐसे आपको बोलना है। सभी के लिए एक टोन नहीं रहेगा। पहले आप इसको रिपीट कर करके सीखिए, फिर हम लोग टोन को मॉडिफाई करने की ट्रेनिंग देंगे। दरवाज़ा खुला है। The door is open. Don't say the door is open, don't say that. Okay, you have to say the door is open. Alright, दरवाज़ा बंद है। The door is closed. वह चल नहीं सकता। He can't walk. He can't walk. It's not he can not. Alright, meaning same है, लेकिन आपको शॉर्ट करके यहाँ पे लिखा है तो उसी के अकॉर्डिंगली आपको बोलना भी है। He can't walk. अब यहाँ पे देखिए, आप इसको ऐसे प्रोनाउंस नहीं करेंगे वॉल्क, आप नहीं बोलेंगे वॉल्क, आप बोलेंगे वॉक। ठीक है, वॉक। एक एक कर बोलो, स्पीक वन बाय वन, एक एक करके बोलो, मुझे समझ नहीं आ रहा कि कौन क्या बोल रहा है। तो उस टाइम पे बोलेंगे हम लोग स्पीक वन बाय वन। बंद करो वह यह बकवास, स्टॉप दिस नॉनसेंस। चलिए नेक्स्ट लेवल पे पहुंचते हैं हम लोग। अभी निकलो, लीव इमीडिएटली। ओके, ये इमीडिएटली भी बोल सकते हैं आप या फिर इमीडिएटली भी बोल सकते हैं, दोनों ही करेक्ट है। ठीक है, और जोर से बोलो, स्पीक मोर लाउडली।
और जल्दी बोलो, स्पीक मोर क्विकली। बोलो कब जाना है। सी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है तो मैंने क्वेश्चन का टोन चेंज किया, right. Tell me when to go, कब जाना है बताओ। उसे अभी ठीक करो, fix that right now. Fix मतलब ठीक करना, किसी भी चीज़ को सही करना, जैसे पहले नॉर्मल था, काम कर रहा था वैसे बनाना। Fix that right now. Okay, I hope step 8 is clear to everyone. Let's move to step 9. यह अजीब है। This is weird. Okay, weird मतलब अजीब, राइट। जैसे कोई आपने चीज़ देखा जो कि आपने कभी नहीं देखा और आपको लग रहा है ना ये खाने का चीज़ है ना ही उसको लगाने का, तो आप बोलेंगे वियर्ड। ठीक है, जिसको देख के आपको बहुत अचंभा हो। अलार्म लगा दो, सेट द अलार्म। यहाँ पे लगा दो, लगा दो को यूजुअली क्या बोलते हैं, पुट ऑन, है ना। तो यहाँ पे वो एप्लीकेबल नहीं होगा, आपको बोलना है सेट दी अलार्म। इसके रूल्स वगैरह हम लोग बाद में बात करेंगे, अभी आपको इनिशियल स्टेज में सीखना है, इसलिए ग्रामर को साइड में रखिए। ठीक है, अगर आप इसमें ग्रामर सीखना चाहते हैं तो आप कभी सीख नहीं पाएंगे, एटलीस्ट इस स्टेज में तो नहीं सीख पाएंगे, राइट। तो स्टार्टिंग से ये रिपीट कीजिए, कॉपी कीजिए, बोलिए और ग्रामर को हम लोग बाद में सीखेंगे। यह तुम्हारी इच्छा है, it's your wish. Okay, it's your wish. कोई चिल्ला रहा है, कौन चिल्ला रहा है, who is shouting. मेरा समय बर्बाद मत करो, don't don't waste my time. Okay, यहाँ पे वांट हो गया है, स्पेलिंग मिस्टेक है, don't waste my time. Okay, चलिए इस क्लास का लास्ट स्टेप देखते हैं। उसे नहीं खेलना है, he does not have to play. मुझे नहीं खेलना है, I don't have to play. मेरा यह मतलब नहीं था, I didn't mean that, I didn't mean it. This is also correct. आपको कहाँ जाना है, this is wrong sentence. Where do you have to go? Okay, where do you have to go? Alright, where do you have to go? Please correct that. I apologize for this mistake. आप कहाँ जाना चाहती हो? Where do you want to go? Okay, where do you want to go? आप कहाँ जाना चाहती हो? Okay, uh, friends, I'll keep it till here for today's class. I'll continue in my next class with this line-wise explanation. Till then we meet, please stay tuned with our channel. Thank you friends. Take care.